हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विशाल गुप्ता और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Logical Guptaji में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं सब अच्छे होंगे। जैसा कि दोस्तों मैं अपने हर वीडियो में आपको कुछ नया सिखाने की कोशिश करता हूं, तो इस वीडियो में भी दोस्तों मैं आपको कुछ नया सिखाने वाला हूं। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि हमारा जो है क्लोजिंग का समय आ चुका है, मार्च एंडिंग हो चुकी है। तो दोस्तों कई बार क्या होता है, हमको अपने पार्टी के पास, जितने भी हमारे पार्टी है उनके पास अपने Ledger को प्रिंट करके या मेल करके भेजना पड़ता है, ताकि वो अपने Ledger को हमारे Ledger के साथ मिला सके, ताकि अगर कोई भी अकाउंट्स में हमारी गलती हो तो तुरंत ही पकड़ी जा सके और हम ईयर एंडिंग के समय में उसको ठीक कर सके, ताकि हमारा बैलेंस शीट जो है एकदम सही सही रेडी हो पाए। तो दोस्तों इसके लिए हमको Ledger जो है सब पार्टीज का प्रिंट करके या मेल करना पड़ता है, एक्सपोर्ट करके मेल करना पड़ता है। लेकिन दोस्तों हमारे पास तो हजारों पार्टियां हैं, तो क्या दोस्तों हम हजारों पार्टी की Ledger को एक एक करके एक्सपोर्ट करेंगे या एक एक करके उसको प्रिंट करेंगे? नहीं दोस्तों, ये तो टाइम की वेस्टेज हो गई। इसके लिए दोस्तों टैली ने एक बहुत ही अच्छा फीचर दिया है, जिसका यूज करके हम आसानी से एक बार में अपने सारे पार्टियों की Ledger को, जितनी भी हमारी पार्टी है, पचास, सौ, हजार, जितनी भी पार्टियां हैं, उनके Ledger को एक बार में हम एक्सपोर्ट या प्रिंट करके पार्टी के पास भेज सकते हैं और आसानी से हम अपना काम कर सकते हैं बिना टाइम के वेस्टेज के। तो चलिए दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है ये। सबसे पहले हम एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ एक्सपोर्ट का ऑप्शन है, तो इसका शॉर्टकट की यूज करेंगे ऑल्ट प्लस ई या इस पे इंटर करेंगे तो एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन में हम पहुंच जाएंगे। दोस्तों मैं ये चीज जो है आपको प्रिंट वाले ऑप्शन में भी बता सकता हूँ, लेकिन दोस्तों जब मैं प्रिंट करूंगा तो मैं प्रिंट आपको दिखा नहीं पाऊंगा, लेकिन एक्सपोर्ट जब करूंगा तो एक्सपोर्ट करके जब जहाँ पे वो जाएगा उसको शो करके मैं आपको आसानी से आपको दिखा पाऊंगा। तो एक्सपोर्ट में करने का मेरा यही मकसद है कि आपको अच्छे से समझा सकूँ। बाकी दोस्तों स्टेप जो है जैसा एक्सपोर्ट में है वैसा ही प्रिंट में, कोई चेंजेस नहीं, बाकी सारा सेम है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन जो है अदर्स का, इसी पे हम एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आ गया, all ledger account, one ledger account, group of account. दोस्तों यही Ledger से रिलेटेड ऑप्शंस है जिसको मैं आज आपको बताने वाला हूँ। बाकी बहुत सारा ऑप्शन है जिसको मैं आपको वीडियो में, अगले वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों सबसे पहले दोस्तों हम all ledger account के बारे में जान लेते हैं। All ledger account का मतलब ये होता है दोस्तों कि हमारे पास हमारे अकाउंट में जितने भी Ledger हैं, वो चाहे सन्ड्री क्रेडिटर के हो, चाहे debtors के हो, चाहे एक्सपेंसेस के हो, चाहे टैक्सेस के हो, वो सारे Ledger जो है हमारे एक्सपोर्ट हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों पहले मैं आपको ये चीज दिखा देता हूँ। तो all ledger account में हम इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद दोस्तों कॉन्फ़िगर वाले ऑप्शन में हम जाएंगे। कॉन्फ़िगर वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे शो मोर वाले ऑप्शन पे हम इंटर कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हमारा पीरियड, दोस्तों यहाँ पे आपको पीरियड सेलेक्ट करना होगा। तो आप पीरियड अपने हिसाब से जो भी चाहें आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि हम Ledger जो है पार्टी को भेजेंगे हर ईयर एंडिंग में, ताकि हमारे Ledger को जो है मिला सके पार्टी और अगर कोई गलती हो तो उसको पकड़ा जा सके। इसलिए दोस्तों मैं यहाँ पे पीरियड जो सेलेक्ट करूंगा एक अप्रैल से लेके इकतीस तीन दो तक का, जो कि मेरा फाइनेंशियल ईयर है, एक चार दो हज़ार इक्कीस से लेके इकतीस तीन दो हज़ार बाईस तक का। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने पीरियड जो है सेलेक्ट कर लिया है। पीरियड सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों रिपोर्ट टाइप, रिपोर्ट टाइप में दो ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, confirmation of account, ledger account. तो Ledger अकाउंट को हम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों ये सारे ऑप्शन आप पढ़ पढ़ के कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। उसके बाद दोस्तों सीधे हम चले जाएंगे एक्सपोर्ट सेटिंग में। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं फाइल फॉर्मेट, तो ये दोस्तों एक्सएमएल सेलेक्ट किया हुआ है। एक्सएमएल यानी कि दोस्तों एक्सेल का फॉर्मेट है, तो एक्सेल में हमको एक्सपोर्ट नहीं करना है तो इसको हम चेंज करेंगे। चेंज करके हम करेंगे इसको पीडीएफ फॉर्मेट में हमको एक्सपोर्ट करना है, तो पीडीएफ में हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों हम नीचे जाएंगे, नीचे जाके एक्सपोर्ट टू लोकल ड्राइव, ठीक है, फोल्डर पाथ। तो दोस्तों यहाँ पे फोल्डर पाथ हम सेलेक्ट करेंगे कि हम एक्सपोर्ट करके कहाँ रखना चाहते हैं फाइल को, ताकि हमको आसानी से जो है मिल जाए अपने फाइल को। तो सबसे पहले दोस्तों हम टैली को जो है स्किप करते हैं, थोड़ा सा हाइड करते हैं। हाइड करने के बाद अपने डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बनाते हैं, न्यू फोल्डर। फोल्डर बना के उस फोल्डर का नाम रखते हैं टैली, ठीक है दोस्तों। उसके बाद इस टैली वाले फोल्डर को खोलते हैं। खोलने के बाद इस जगह पे क्लिक करेंगे। इस जगह पे क्लिक करने के बाद ऑल्ट सी से इसका फोल्डर पाथ जो है कॉपी कर लेंगे। उसके बाद इसको बंद कर देंगे। बंद करने के बाद दोबारा से हम अपने टैली में चले जाएंगे। टैली में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे स्पेसिफाई पाथ में हम जाएंगे, कंट्रोल भी से अपने फोल्डर पाथ को जो है पेस्ट कर देंगे और इंटर करके दोबारा से इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। दूसरा ऑप्शन जो है फाइल नेम, तो फाइल नेम हम इसका रख देंगे all ledger, all ledger account, ठीक है। उसके बाद कंट्रोल ए से हम यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेंगे। हमारा जो है सेटिंग हो चुका है। उसके बाद सेंड वाले ऑप्शन पे हम सिंपली इंटर कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो है Ledger जो है एक्सपोर्ट हो रहा है। थोड़ा टाइम लग रहा है दोस्तों एक्सपोर्ट होने में। हमारा Ledger जो है एक्सपोर्ट हो चुका है दोस्तों, और हमारा Ledger जो है एक्सपोर्ट होकर खुल भी गया है। तो दोस्तों मैं यहाँ से आपको नहीं दिखाऊंगा, इसको बंद करूंगा। बंद करने के बाद टैली को दोबारा से हाइड करूंगा। हाइड करने के बाद टैली वाला आप देख सकते हैं ये फोल्डर मैंने बनाया था, इसमें वो जो है Ledger आ चुका है। तो दोस्तों सबसे अच्छा चीज जो है इसमें हुआ है इंडेक्स पेज आ गया है, यानी कि दोस्तों हमारे पास जितने भी Ledger हैं उसका एक नाम आपको बता दे रहा है कि हमारे पास इतने सारे Ledger हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास जितने भी Ledger हैं उसका नाम जो है आप दिखा दिया। यहाँ पे चौहत्तर Ledger है मेरे पास, चौहत्तर Ledger का नाम जो है यहाँ पे हमको शो कर दिया। उसके बाद दोस्तों दूसरा वाला जो है all ledger account जिसका नाम हमने रखा था, उस पर जब हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे एक अप्रैल से लेके 31 मार्च 2022 तक जो कि मैंने सेलेक्ट किया था पीरियड को, उस पीरियड का सारा Ledger जो आ चुका है। अकाउंट चार्जेस का Ledger है एक हमारा, एडवांस टैक्स का एक Ledger है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एडवांस टैक्स का दूसरा Ledger है।
एडवांस टैक्स से जितने भी Ledger है रिलेटेड वो सारी आ गए। एजेंसीज प्राइवेट लिमिटेड, देख सकते हैं दोस्तों हमारा सारा Ledger जो है आ चुका है, सारा Ledger, बहुत सारा Ledger, चौहत्तर Ledger जो मैंने आपको बताया, चौहत्तर Ledger पूरा का पूरा हमारा जो है आ चुका है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप ये all ledger account को समझ गए होंगे। अब दूसरा ऑप्शन मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो कि आपको बहुत काम आने वाला है। यहाँ पे फिर से हम टैली में चले जाएंगे, दोबारा से प्रेस करेंगे ऑल्ट प्लस ई या एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे। एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन में जाने के बाद अदर पे क्लिक करेंगे। अदर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों दूसरा ऑप्शन जो है One Ledger Account. तो One Ledger Account में यानी कि दोस्तों हम जिसका Ledger एक्सपोर्ट करना चाहते हैं उसका नाम लिखेंगे और एक्सपोर्ट कर लेंगे। जैसे One Ledger Account मैंने इंटर किया, उसके बाद जैसे मान लीजिए मैं किसी का भी नाम लिखता हूँ, जैसे जैसे कि मान लीजिए यूपी ट्रेड लिमिटेड, तो यूपी ट्रेड लिमिटेड में हम जाएंगे, उसके बाद कॉन्फ़िगर वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, उसके बाद पीरियड को हम वैसा का वैसा ही रहने देंगे, बस एक्सपोर्ट को हम चेंज कर लेंगे, फाइल फॉर्मेट को जो है हम चेंज कर लेंगे, फाइल फॉर्मेट को पीडीएफ कर लेंगे। पीडीएफ करने के बाद फोल्डर पाथ को भी हम चेंज कर लेंगे, जैसा कि मैंने उस फोल्डर में डाला था तो कंट्रोल we से उस फोल्डर को फिर से हम सेलेक्ट कर लेंगे, इंटर करेंगे, दोबारा से इंटर करेंगे। उसके बाद इसका नाम जैसा का वैसा ही रहने देंगे, टाइम को वेस्ट नहीं करेंगे, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेंगे। उसके बाद दोबारा से सेंड कर देंगे, हमारा जो है वो सेंड हो चुका है। तो आप देख सकते हैं ये जो है हमारा Ledger जो है आ चुका है, One Ledger यानी कि एक ही Ledger आया हमारा एक्सपोर्ट होके। या आप चाहें तो इसको प्रिंट भी कर सकते हैं। तो उसके बाद फिर से कैंसिल करेंगे। अब तीसरे ऑप्शन में हम चले जाएंगे दोस्तों, दोबारा से हम ऑल्ट ई प्रेस करेंगे, अदर वाले ऑप्शन में जाएंगे, ग्रुप ऑफ अकाउंट्स में जाएंगे। ग्रुप ऑफ अकाउंट्स यानी कि दोस्तों हम जिस ग्रुप के Ledger को प्रिंट या एक्सपोर्ट करना चाहते हैं उसको हम करेंगे। तो जैसे मान लीजिए मैं सन्ड्री क्रेडिटर का जो है Ledger को सिर्फ अपने सन्ड्री क्रेडिटर के Ledger को सिर्फ एक्सपोर्ट करके अपने पार्टी के पास मेल करना चाहता हूं या उसको प्रिंट करके पार्टी के पास भेजना चाहता हूं, तो सिर्फ हम सन्ड्री क्रेडिटर का ही सेलेक्ट करेंगे तो सन्ड्री क्रेडिटर होगा। जैसे alt E other group of account, यहाँ पे सेलेक्ट किया सन्ड्री क्रेडिटर, सन्ड्री क्रेडिटर आया। उसके बाद कॉन्फ़िगर में गए, कॉन्फ़िगर में जाके यहाँ पे जैसा मैंने आपको बताया पीरियड आपको सेलेक्ट करना है, आप पीरियड सेलेक्ट करेंगे। मैं अभी आपको कुछ नहीं कर रहा हूँ, आपको समझाने के लिए बस समझा रहा हूँ। फाइल फॉर्मेट में पीडीएफ सेलेक्ट करूंगा, फोल्डर पाथ में मैं दोबारा से वही पाथ सेलेक्ट कर लूंगा, कंट्रोल we से पेस्ट कर दूंगा, दोबारा इंटर करूंगा, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लूंगा। एक मिनट, मैं फोल्डर फाइल नेम को चेंज कर देता हूँ एक बार, सन्ड्री क्रेडिटर, यहाँ पे सन्ड्री क्रेडिटर को मैंने एक्सेप्ट किया। उसके बाद दोबारा से मैं इसको सेंड वाले ऑप्शन में इंटर कर दूंगा। ये जो है हमारा एक्सपोर्ट हो रहा है इंडेक्स पेज पीडीएफ, यानी कि दोस्तों हमारा एक इंडेक्स पेज ऑलरेडी नाम का बना हुआ है उस फोल्डर में, उसको बोल रहा है ओवरराइट करने। तो चलिए दोस्तों उसका काम तो हो गया, मैं इसको ओवरराइट कर देता हूँ, यस, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारा जो है खुल के आ गया इंडेक्स पेज हमारा ये है। तो सबसे पहले हम इसको काट देंगे, काटने के बाद जो है दोबारा से हम अपने उस फोल्डर में जाएंगे, टैली वाले फोल्डर में हम आए। फोल्डर में जाने के बाद आप देख सकते हैं इंडेक्स पेज हमारा बन गया।
देख सकते हैं सन्ड्री क्रेडिटर में मेरे ये सारे पार्टीज है। तो इतनी पार्टी है मेरे, ग्यारह पार्टी है जो कि सन्ड्री क्रेडिटर में है। तो इसको बंद करते हैं, अब दिखाते हैं आपको Ledger सन्ड्री क्रेडिटर का, जिसका नाम मैंने सन्ड्री क्रेडिटर रखा था। तो देख सकते हैं उस नाम से आ गया है। सन्ड्री क्रेडिटर को खोलेंगे, उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों आप वही सारी पार्टियां जो मैंने एक्सपोर्ट किया सन्ड्री क्रेडिटर ग्रुप में जो भी पार्टी था वही सारा चीज जो है एक्सपोर्ट होके आ गया। आप देख सकते हैं उसी का सारा Ledger जो है एक्सपोर्ट होके यहाँ पे हमारे पास जो है आ गया। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो को आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो में आपको कुछ नहीं समझ में आया तो प्लीज़ हमको मैसेज करके कमेंट करके बताएं, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके वीडियो को शेयर करें।